आगे बढ़ते गाजयबाद से बड़ी खबर 50,000 का इनामी बदमाश धेर हो गया है इनामी बदमाश मोनू चौधरी धेर हो गया है एंकाउंटर में दो पुलिस कर्मी घायल भी हुए है गाजयबाद की मुरादनगर इलाके में ये मुटभेड हुई है प्रॉपर्ट्री वि गाजयबाद की मुरादनगर इलाके में ये मुटभेड हुई और बताया जा रहा है कि प्रॉपर्टी विवाद में मुकेश गोईल की हत्या को इसने अंजाम दिया था जादा जानकारी के लिए हमारे सायोगी अमित हमारे साथ जुड़ गया उन्हीं से अपडेट लेते है करते हैं इसका प्रेया आतंका प्रेया का इसा बात से आप लगा सकते हैं कि मौनु चोदरी की आदि में शुमार था कि वो कभी अपने तार्केट को एक या दो गोली नहीं मारता था ताकि उसके बचने कोई चांस ना रहे हाला कि आज जब पूल इसको मुक्वित से सोचना मिली कि मौनु चोदरी इलाके में गुमरा किसी बड़ी वार्दात को अंजाम दि सकता है तो ऐसे में मौराद नगा साचेत के गंग नहर जो पटरिया है वहाँ पर पुलिस चेक्निक पी जा रहे थी तबी मौनु चोदरी पाइट से वहाँ पर आया और चैसी पुलिस ने उसे रुखने का शारा किया उसने पुलिस पर भी साबरतोर फाइरिंग शुरू कर दी जाबावी कर रहे करते हैं पुलिस ने भी गोलिया चलाई जिसमें मौनु चोदी को गोलिया लगी और अस्पताल में भर्ति कराया गया जहां डॉक्टरों ने उसे म्लद कोशित कर दि आप नजर बनाए रखिए जानकारी के लिए बहुत शुक्री आपका